दोस्तों बागे लक्षमी का आने वाला एपिसोड काफे ज़्यादा दिल्चस्ट देखने को मिलेगा जहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कि कि इस तरीका से रिसी अपने दिल की बात बताता हुआ नजर आने वाला है फाइनली लक्षमी को जी हाँ क्योंकि रिसी इस समय अपने दिल की बात इसलिए बता रहा है लक्षमी को क्योंकि इस समय रिसी को भांगर नसार चर चुका है और ये नसा किसी और नहीं बलकि खुद आयूस ने करवाया था क्योंकि आयूस चालाक है आयूस जानता है कि किसी भी तरीका से रिसी भा क्योंकि आप लोग जानते ही है कि इस समय सोना लौर मलिस्का ने बहुत बड़ा प्लान खेल दिया था कि लक्ष्मी को हम नसा ऐसा दिला देंगे कि जिसके बाद में लक्ष्मी उल्टा सीधा बक्ती हुई नजर आएगी और सभी लोगों के मन और दिमाग से पूरी तरीका से उतर जाएगी क्योंकि वाके में लक्षमी का इतना बुरा कोई और नहीं सो सकती वो सिर्फ मलिसका ही सो सकती है लेकिन मलिसका को किस तरीका से कंट्रोल करना है वो आयूस को बहुत अच्छी तरीका से पता है क्योंकि आयूस ऐसा है उसने बोल दिया है कि मैं मलिस्का का रूप इस तरीका से सभी लोगों के सामने लियाँगा क्यों सोच नहीं सकती कि उसने पंगा किसे लिया है और वाके में दोस्तों ये एक रियल्टी भी है क्योंकि आयूस के होते हुए लक्षमी को किसी भी तरीका की कोई दिक्कत होने वाली नहीं है साथे दोस्तों आप लोगों को पता देना चाहता हूँ कि जल्दी ही आप लोगों के बीच मैं नیا टोश्ट देखने को मिलेगा जिसमें आप लोग जानते ही हैं कि इस बक्त की बड़ी ख़वर मिल रही है बात की जाएं लक्षमी की तो लक्षमी बोलती हूँ नजराने वाली है रिसी से की हाँ मैं भी तुमसे प्यार करती हूँ चौँकि दोस्तो रिसी और लक्षमी एक दूसरे के लिए प्यार का जो इजहार कर रहे हैं इससे मलिस्का को आने वाले समय में बहुत बड़ी प्रॉब्लम होने जा रही है क्योंकि अभी तक मलिस्का को पता नहीं है कि रिसी और लक्षमी एक दूसरे से कितने भी कोसिस कर लो अलग नहीं हो पाएंगे क्योंकि आज के समय में लक्षमी प्यार करती है